Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे farsi puri. मेरे बताए हुए मेज़रमेंट से जब आप इस पूरी को अपने घर पर बनाएंगे तो 100% परफेक्ट पूरी बनकर तैयार होगी। डेली और वीकेंड special recipes के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। farsi puri बनाने के लिए हमने 250 ग्राम मैदा लिया है। तो 250 ग्राम मैदे के लिए हम इसमें 100 ग्राम सूजी ऐड करेंगे। देखिए, हमें यहाँ पर बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल करना है। अगर आपकी सूजी थोड़ी मोटी है तो उसे मिक्सी में क्रश करके ऐड कीजिएगा। साथ ही में हम इसमें 100 ग्राम घी ऐड करेंगे, यानी कि जितनी हमने सूजी ली है उतना ही हम इसमें घी ऐड कर रहे हैं। पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पिछले हफ्ते ही हमने दिवाली स्पेशल बहुत सी रेसिपीज़ अपलोड की है, जैसे कि Suwali, Kharkhariya जिसे तिल की मीठी पूरी कहा जाता है, Cholafali और Pizza Mathri. ये सारी रेसिपीज़ अगर आपने नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1/4 tsp जीरा पाउडर। साथ ही में ऐड करेंगे 3/4 tsp यानी कि पोना चम्मच काली मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे 1 tsp नमक। और इन सारे Ingredients को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने इस आटे में परफेक्ट मोण ऐड किया है कि नहीं वो चेक करने के लिए इस तरह से इसकी मुट्ठी बनाकर देखेंगे। आप देख सकते हैं कि आटा जो है वो अच्छे से बाइंड हो रहा है। इसका मतलब है कि हमने जो घी ऐड किया है उसकी क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका आटा लगा लेंगे। farsi puri के लिए हम जो आटा लगाएंगे उसे हम सॉफ्ट नहीं रखेंगे, इसे हमें सख्त रखना है। तो इस तरह से इसका सख्त आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। आटा लगाने के लिए हमने 1 कप पानी लिया था, लेकिन हमने सिर्फ आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पर आटे को रखे हुए 10 मिनट हो चुकी है। इसमें से पूरियाँ बनाने से पहले हम इसे 1 मिनट तक हाथों की मदद से अच्छे से मसल लेंगे। तो हमने जो आटा लगा कर रखा है उसमें से हमने इस साइज़ की छोटी सी लोई बना ली। इसमें से हम पूड़ी बेलेंगे। देखिए, farsi puri जो है उसे हम थोड़ा मोटा ही बेलेंगे, ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे।
तो इस तरह से हमने मोटी पूड़ी बेलकर तैयार कर ली है। देखिए मैं आपको इसकी थिकनेस बताती हूँ। इस तरह की हमें इसकी थिकनेस रखनी है। और अब हम किसी शार्प नाइफ़ की मदद से इस पर कट्स लगा लेंगे। तो इस तरह से हम इस पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे ताकि तलने के वक्त ये पूरी फूले नहीं। और इसी तरह हम सारी पूरियों को बेलकर उस पर अच्छे से कट्स लगाएंगे। पूरी को फ्राई करने के लिए हम तेल गरम करेंगे, लेकिन तेल ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए। ये चेक करने के लिए हम इसमें आटे का छोटा सा टुकड़ा डालकर देखेंगे। आप देख सकते हैं कि ये जो टुकड़ा है वो धीरे-धीरे करके तेल में ऊपर आ रहा है, यानी कि तेल जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं है, पूरी तलने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम इसमें एक-एक करके पूरी ऐड करेंगे और इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। देखिए, इन्हें फ्राई करते वक्त आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी हाई मत कीजिएगा, नहीं तो ये बीच में से कच्ची रह जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि तेल में पूरियाँ धीरे-धीरे करके ऊपर आ रही है, यानी कि तेल का टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट है। इसकी साइड्स को चेंज करते हुए इसे दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई करेंगे। तो हम इसे तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सुनहरा ना हो जाए। तो इस तरह से जब इसका सुनहरा कलर होने लगेगा तब हम इनको तेल में से निकाल लेंगे, क्योंकि तेल में से निकालने के बाद इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। इसी तरह हम बाकी की पूरियों को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितनी परफेक्ट और खस्ता पूरी बनकर तैयार हुई है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।